नमस्कार, Prime डिबेट में आपका स्वागत है। हम ग्लोबल Punjab के नॉर्थ अमेरिका और संगत टीवी के यूके और यूरोप के दर्शकों का भी स्वागत करते हैं। आज राष्ट्रीय खेल दिवस है। हॉकी के जादूगर मेजर ध्यानचंद की जयंती को समर्पित है ये दिन। अपने अपने तरीके से इस दिन को मनाया गया, लेकिन खेलों को लेकर जो भावना बदली है वो किस दिशा में जा रही है। भारत को ओलंपिक खेलों में स्वर्ण पदक दिलवाने वाले महान हॉकी खिलाड़ी ध्यानचंद सिंह के प्रति सम्मान प्रकट करने के लिए उनके जन्मदिन 29 अगस्त को हर साल देश में राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है। एक वक्त था जब बच्चों से कहा जाता था कि खेलोगे कूदोगे होगे खराब, पढ़ोगे लिखोगे बनोगे नवाब, लेकिन आज वक्त बदल चुका है। खेल के क्षेत्र में युवा वो तमाम उपलब्धियां हासिल कर रहे हैं जो दूसरे क्षेत्रों के लोग हासिल करते रहे हैं। कई युवा तो बहुत कम उम्र में इतना नाम कमा चुके हैं कि आज हर माता-पिता अपने बच्चे को एक सफल खिलाड़ी बनाने का सपना संजोने लगे हैं। वक्त के साथ लोगों की सोच बदली है। खेलों की लोकप्रियता और उससे अर्जित होने वाला धन भी मायने रखता है। यही वजह है कि लोगों की खेलों के प्रति रुचि बढ़ी है। कई खिलाड़ियों ने चंद सालों में ही बुलंदियों को छुआ, लोगों की पसंद बने और फर्श से अर्श तक पहुंच गए। इस सोच को बदलने में भारतीय खेलों के पितामह माने जाने वाले मेजर ध्यानचंद का नाम अव्वल है। ध्यानचंद ने लगभग आठ दशक पहले ही लोगों को ये सोचने पर मजबूर कर दिया था कि खेलों में कदम रखना गलत नहीं है। लेकिन खेल का मैदान भी अब पहले जैसा नहीं रहा। विवादों से खेलों का नाता गहराता जा रहा है। कभी खिलाड़ियों के चयन को लेकर, कभी फिक्सिंग के आरोप, तो कभी खेल पुरस्कारों को लेकर विवाद। तो क्या खेल के मैदान अब सियासत का अखाड़ा बन चुके हैं? पिछले कुछ दशकों में खेलों को लेकर लोगों की सोच में क्या बदलाव आया है, खेल के मैदान में क्या कुछ बदला है, क्या सरकारें जो कर रही हैं वो इस दिशा में काफ़ी हैं, इसी पर आज चर्चा करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं doctor Gurmeet Singh, associate professor, department of physical education, Punjab university. Sunita Sharma हमारे साथ है। 1985 में इन्हें अर्जुन पुरस्कार से नवाजा गया था जिम्नास्टिक के लिए और हरियाणा खेल विभाग में बतौर उपनिदेशक काम करें। और साथ ही हमारे साथ है doctor Gurcharan Singh Gill, assistant professor physical education, Shri Guru Gobind Singh college Chandigarh भी हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर गुरमीत, क्या कुछ बदला है इतने सालों में? आप इतने सालों से खेलों से जुड़े हुए हैं, आपको लगता है कितना फ़र्क आया है? लोगों की सोच तो बदली ही दिखती है। अब माता-पिता भी चाहते हैं कि उनके बच्चे खेलों में जाएं या किसी खास खेल में रुचि ले, वो भी ध्यान देते हैं, कोचिंग दिला रहे हैं ताकि नाम और दाम कमा सके।
हम्म। सबसे पहले मैं तो सारी स्पोर्ट्स कम्युनिटी को National Sports Day पे बधाई दूंगा। सारे लोगों ने आज स्पोर्ट्स Day किसी ना किसी तरीके से मनाया ज़रूर होगा।
जी।
लेकिन जैसा आप बोल रहे हो कि बदलाव आया है, लेकिन लोग ना जो पेरेंट्स हैं स्पेशली वो अपने बच्चों को अगर ग्राउंड में रोज़ भेजें, रोज़ ग्राउंड में भेजें, तो डेफिनेटली हमारा एक जो स्पोर्ट्स का कल्चर है वो डेवलप होगा।
हम्म।
हमें स्पोर्ट्स कल्चर डेवलप करना चाहिए। and I have seen कि लोगों का इंटरेस्ट स्पोर्ट्स कल्चर डेवलप करने में नहीं है। अगर India में स्पोर्ट्स कल्चर डेवलप हो जाए तो आपको इतने स्पोर्ट्स पर्सन मिल जाएँगे और उनमें से टैलेंट खोजना कोई आसान मतलब मुश्किल काम नहीं होगा।
स्पोर्ट्स कल्चर का क्या मतलब है ये भी जानेंगे डॉक्टर गुरमीत, लेकिन इस वक्त हमारे साथ इस साल ध्यानचंद पुरस्कार के लिए चयनित गिरिराज सिंह पैरा एथलीट दिल्ली से हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं। गिरिराज सिंह जी, बहुत बहुत बधाई, इस साल आपको ध्यानचंद पुरस्कार के लिए आपका चयन किया गया है। कैसा लग रहा है इस अवार्ड को अब जब आपको दिया जाएगा?
मैडम पहले तो आपको thank you, बहुत बहुत धन्यवाद सभी को। ऐसा है मेरे को बहुत अच्छा लग रहा है कि जो ये सर्वोच्च खेल पुरस्कार लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड जो दिया जा रहा है बहुत अच्छा लग रहा है।
जी, कुछ खेलों को लेकर अब जो लोगों की सोच बदली है, खेलों के मैदान में भी काफी कुछ बदलाव आया है, आपको क्या लगता है ये बदलाव सही दिशा में जा रहा है?
अभी तो लोगों की सोच और बदलनी है और बदलाव बहुत ज़्यादा चाहिए। जो कि हमारे स्टेडियम है वो पैरालंपिक के लिए कुछ ठीक नहीं है। जो स्टेडियम होते हैं उनमें व्हील चेयर के लिए रैंप होने चाहिए और जो हरियाणा सरकार पैरालंपिक के लिए कर रही है वो काबिल तारीफ है।
जी, सरकार से और क्या उम्मीदें हैं आपकी? खेलों के क्षेत्र में और क्या करना चाहिए सरकारों को?
सरकार को खेलों में ज़्यादा से ज़्यादा अभी जो हमारा ग्राउंड स्ट्रक्चर है वो अच्छा होना चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा हमारे सिंथेटिक ट्रैक और ये स्टेडियम में खिलाड़ियों के लिए सुविधाएँ होनी चाहिए।
जी, शुक्रिया गिरिराज जी हमारे साथ फोन लाइन पर हमारे साथ इस पूरी चर्चा में जुड़ने के लिए। गिरिराज सिंह को आपने सुना। सुनीता जी, अब आप बतौर खेल निदेशक काम कर रही है हरियाणा खेल विभाग में। अभी भी लोग वो ये तो देश भर में कहा जा रहा है कि हरियाणा की खेल नीति बहुत अच्छी है और लोग तारीफ भी कर रहे हैं, तमाम पुरस्कार आप दे रहे हैं, लोग जो खिलाड़ी हैं वो प्रोत्साहित भी हो रहे हैं, लेकिन अभी भी वो कह रहे हैं कुछ ना कुछ कमियां हैं।
जो स्टेडियम्स में इंफ्रास्ट्रक्चर्स बनाए गए हैं हमारे, उसमें सभी ब्लॉक लेवल्स पे, डिस्ट्रिक्ट लेवल्स पे और राजीव गांधी खेल स्टेडियम्स बनाए गए हैं, उनमें हम पूरी फैसिलिटीज़ इक्विपमेंट्स की देना देने के लिए ऑलरेडी बहुत अच्छे से अपने आप को टाई अप कर रहे हैं एजुकेशन डिपार्टमेंट के साथ, इंडस्ट्रीज़ के साथ। और जहाँ तक ये गिरिराज जी जो बोल रहे हैं पैरालंपिक्स के लिए इक्विपमेंट्स के लिए जो इनका स्पेशली पैरामीटर्स होते हैं वो उनको प्रोवाइड करने के लिए हम पूरी कोशिश कर रहे हैं इनके लिए।
हम्म। जी। यानी अभी आप मानती हैं कि बहुत कुछ करना अभी बाकी है, किया जा रहा है लेकिन अभी बाकी है।
बाकी है। बिल्कुल।
डॉक्टर गिल, आप खुद कॉलेज में आप फिजिकल एजुकेशन की ट्रेनिंग देते हैं, जो बच्चे आते हैं देखा जाता है तो आजकल आप इंजीनियरिंग करिए या आप आईआईटी उसमें चले जाइए, मेडिकल में चले जाइए या दूसरी फील्ड्स हैं, लगता है कि आजकल पेरेंट्स जो है बच्चों को चाहते हैं कि स्पोर्ट्स के क्षेत्र में जाएं और इस पर्टिकुलर इस खेल में अपना नाम कमाएं।
जहाँ तक पेरेंट्स का सवाल है, उनको तो सिर्फ एडमिशन तक मतलब है, चाहे वो मेडिकल की है चाहे कोई इंजीनियरिंग की है।
हम्म।
आप अगर डाटा इकट्ठा भी करोगे तो आप उसमें ये देखोगे कि उसके बाद वो लड़का कभी या लड़की खेली नहीं।
हम्म।
स्पोर्ट्स में उसने एडमिशन ले ली, एडमिशन चाहे उसकी मेडिकल में होगी या उसके बाद वो स्पोर्ट्स नहीं करते, क्योंकि एम ही बहुत कम है।
ठीक। हम्म।
स्पोर्ट्स कैसे प्रमोट हो सकता है?
यानी कि कुछ एक चुनिंदा जो खिलाड़ी निकल रहे हैं और ये देखने आते हैं, जैसे साइना नेहवाल का हम सुनते थे कि फादर ने बहुत मेहनत की उनके पीछे, कुछ एक खिलाड़ी हम सुन रहे हैं, पीवी सिंधु का भी नाम सुना है कि उनके फादर ने भी बहुत मेहनत की, यानी कि अभी भी ये चीज़ कम है,
बहुत कम है। सिर्फ जो पेरेंट्स भी ये चाहते हैं कि हमारा जो बच्चा है चंद दिन में ही वो ओलंपियन हो जाए या एशियन हो जाए, वो पॉसिबल नहीं है।
हम्म।
इसलिए ये तो बड़ी मेहनत करनी पड़ेगी पड़ेगी। जैसे यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर है, Chandigarh है या दिल्ली है या हरियाणा के कई स्टेट में, उतना रिजल्ट है ही नहीं, क्योंकि पेरेंट्स और बच्चे ये चाहते हैं कि शॉर्टकट मेथड से हम।
यानी आपको लगता है कि इंफ्रास्ट्रक्चर है लेकिन अभी भी खिलाड़ी कम रुचि ले रहे हैं।
हाँ बिल्कुल, मेरा तो ये मानना है जी।
जी, एक डॉक्टर गुरमीत, आप खेल कल्चर की बात कर रहे थे, उसका क्या मतलब था?
स्पोर्ट्स कल्चर मैं एग्जांपल देना चाहूँगा, जैसे कीनिया एक छोटा सा कंट्री है, उस कंट्री के बारे में मैंने काफ़ी डिटेल में भी पढ़ा है, कुछ बुक्स भी आई थी वो भी मैंने पढ़ी हैं।
हम्म।
तो उनमें है कि ट्रेन हार्ड विन इजी, उनकी एक बुक आई थी ट्रेन हार्ड विन इजी।
हम्म।
अब कीनियंस में क्या है कि हर एक कीनिया में हर एक बच्चा शाम को चार बजे के बाद अपने घर में नहीं बैठता, उसके पेरेंट्स उसको बाहर भाग ले, भागना है तूने, भाग कर ओलंपिक्स में मेडल लेके आना है।
हम्म।
बच्चे जाते हैं स्कूल, पाँच पाँच किलोमीटर दूर हैं, बच्चे स्कूल जाते हैं, भाग कर जाते हैं, भाग कर आते हैं। तो वहाँ स्पोर्ट्स का कल्चर रनिंग का डेवलप हो गया। And you have seen how many medals they have won in this championship जो अभी खत्म हुई है।
hmm.
ओलंपिक्स में, हर ओलंपिक में पाँच या छह गोल्ड एथलेटिक्स में होते हैं। क्यों? स्पोर्ट्स कल्चर डेवलप हो गया, रनिंग का कल्चर डेवलप हो गया, हर एक बंदा भाग रहा है। ये यहाँ क्या, यहाँ पर है नहीं, बहुत मुश्किल है, भागना कोई चाहता नहीं है।
यहाँ क्या लगता है? हम्म, बिल्कुल।
आप देखो किसी भी गेम में हम क्यों मार खा रहे हैं, because हमारा fitness level at par with international standard नहीं है, इसलिए हम मार खा रहे हैं।
यानी आपको लगता है सहूलियतें ही हैं, लेकिन जो जोश और जज्बा होना, जो इच्छा शक्ति होनी चाहिए वो नहीं है।
सहूलियतें हैं, वो जो यस वो चाहिए, the requirement according to the game नहीं है।
हम्म।
और जज्बा जो है ना कुछ लोगों में है, टीम गेम है ना, अगर 11 बंदे खेल रहे हैं तो आपकी जो बाहर स्ट्रेंथ 6-7 बंदों की बैठी हुई है, वो बेंच जो स्ट्रेंथ जिसे बोलते हैं वो इतनी स्ट्रांग होनी चाहिए कि अंदर कोई बंदा इंजर्ड हो गया तो वो उसको कवर करेगा आगे।
हम्म। रिप्लेस कर सके। हम्म।
ये नहीं है कि वो 11 ही बंदे हैं या 5 बंदे खेलने वाले हैं।
हम्म।
सो सभी का फिटनेस लेवल बहुत हाई होना चाहिए। सो स्पोर्ट्स कल्चर India में नहीं है, हमें वो डेवलप करना पड़ेगा। उसके लिए हमें स्कूलों से शुरुआत करनी पड़ेगी, क्योंकि बेस स्कूल है। स्कूल में हमें एक स्लोगन देना पड़ेगा कि हमें फिजिकली लिटरेट करना है हर एक बच्चे को, which is very important. आप देखो स्कूल में बच्चे फिजिकली लिटरेट नहीं है। फिजिकली लिटरेट का मतलब है हर एक बच्चा हर एक स्कूल में उसको बेसिकली भागना आ जाए।
मेरे ख्याल हफ्ते में सिर्फ दो क्लासेस होती है ज्यादातर स्कूलों में पीटी की, उसके अलावा कुछ भी नहीं।
यस, वो <laughs> देखो स्पोर्ट्स का पीरियड का मतलब है कि मैं इसमें देखो अगर जो स्पोर्ट्स कल्चर नहीं डेवलप हुआ इसका मैं पूरा पूरा जो कह रहा हूँ कि इसको अपने ऊपर लेना चाहिए स्पोर्ट्स के जो लोग उसमें जुड़े हुए हैं,
नो नो।
हम्म।
क्योंकि वो वहाँ पर नहीं कराते हैं। मैं फिजिकल लिटरेट की बात कर रहा था। फिजिकल लिटरेट का मतलब है कि हर एक बच्चा स्कूल के अंदर अच्छी तरह भाग सके, उसे पता हो कि बेसिक्स रनिंग की टेक्निक क्या है, जंप की, जंप की, यस, नहीं नहीं, जंप की टेक्निक क्या है, यस
क्योंकि शारीरिक मजबूती के लिए भी वो बहुत जरूरी है। सिर्फ ये नहीं कि आप एक खिलाड़ी बनेंगे, लेकिन आपकी, आप शारीरिक तौर पर भी मजबूत होंगे।
यस, वही उसको बेसिक्स बच्चे को अगर बचपन से पता लगे कि मैंने आर्म एक्शन मेरा ये होना चाहिए, मेरा हाई नी एक्शन ये होना चाहिए, मैंने ऐसे स्ट्राइड लेनी है, उसके बाद उसको किसी भी गेम में डाल दो, वो फिट हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
जंप होना चाहिए, उसको थोड़ा बहुत जंप करना चाहिए, कोई भी चीज़ थ्रो करनी आनी चाहिए। ये
पर ये तो परिवारों की तरफ से हो नहीं रहा। तो आप क्या, आप क्या, क्या डॉक्टर गिल, क्या स्कूलों की तरफ से कुछ तरह, इस तरह की, की कोशिशें की जा सकती हैं जैसा डॉक्टर गुरमीत कह रहे हैं?
परिवार नहीं इंटरेस्ट।
देखो, मैं डॉक्टर गुरमीत से बिल्कुल सहमत हूँ। बात यह है कि घर से जब बच्चा आता है, जब आप, जैसे आपने कहा कि हफ्ते में दो उनके सिर्फ पीरियड्स होते हैं, उसमें भी उसने या तो उसको प्रॉपर किट नहीं होएगी उसके पास, आप भगा नहीं सकते, उसको इंजरी हो जाएगी।
हम्म। हम्म।
तो या तो जैसे मॉर्निंग और इवनिंग, ये जितने भी स्कूल्स हैं इनको चाहिए मॉर्निंग या इवनिंग वहाँ पे बच्चों को बुला के उनकी ट्रेनिंग कराई जाए। स्कूल टाइम में भी जो वो दो पीरियड्स मिलते हैं उनको, वो भी एक खाना पूर्ति है। बच्चे आते हैं, दस मिनट आते हैं, चले जाते हैं, ना वो प्रॉपर यूनिफॉर्म में है। अच्छा, कई बार हील डाली होती है, ऐसी ऐसी जैसे गर्ल्स हैं, आपको उनको भगा नहीं सकते।
तो इस पर क्यों नहीं प्रशासन, स्कूल प्रशासन गंभीर होता है?
उसमें मैम कहना नहीं चाहिए, जैसे हमारे फील्ड में लोग आना नहीं चाहते, सो जिसको जॉब मिल जाती है उसके बाद वो कहता है नहीं बस मेरा तो यही सेटिस्फेक्शन है कि मैं जाऊं बस दो बजे के बाद घर में, ना तो कोई फिजिकल एजुकेशन टीचर आना चाहता है।
हम्म। यानी वो जोश और जो उत्साह चाहिए और एक जो प्रेरक का काम करना चाहिए वो नहीं हो रहा।
बिल्कुल।
स्पोर्ट्स जो है मैडम वो एक प्रैक्टिकल एक्टिविटी है, ठीक है। थ्योरी भी आपने पढ़ानी है स्पोर्ट्स की, बच्चों को हमने एजुकेशन भी उनकी डेवलप करनी है। जो बच्चा नॉलेजेबल होगा, इंटेलिजेंट होगा, तभी वो स्पोर्ट्स में बहुत कामयाब होगा। and आप देखो हमारे ऐसे कई स्पोर्ट्स पर्सन हैं जो अच्छे इंजीनियर भी हैं, डॉक्टर भी हैं और ओलंपिक में मेडल भी ले रहे हैं।
हम्म, बिल्कुल।
सो, वो पढ़ाई और स्पोर्ट्स का साथ साथ चलता है। ये नहीं है कि जो अच्छा पढ़ने में है वो स्पोर्ट्स नहीं कर पाएगा।
वो हाँ, मतलब बैलेंस बना के रखा जा सकता है इन दोनों के बीच।
क्यों नहीं कर पाएगा वो? बल्कि मैडम अगर वो चाहेगा तो वो अपनी इंटेलिजेंसी स्पोर्ट्स में भी यूज कर सकता है। स्पोर्ट्स ऐसा नहीं है, स्पोर्ट्स आजकल साइंस है।
हम्म।
अगर आप इंटरनेशनल लेवल पर रिजल्ट लेने हैं, स्पोर्ट्स को साइंस की तरह लो। स्पोर्ट्स साइंस है, स्पोर्ट्स ये नहीं है कि आके बेफजूल, it's not a cup of everybody. हर एक की, हर एक की ग्लास में पानी रखा नहीं है, हर एक की चाय का कप नहीं है उठा के पी लिया।
हम्म। हम्म।
उसके लिए मेहनत करनी पड़ती है, जज्बा है, जज्बा, डिटर्मिनेशन है।
हाँ, जोश चाहिए।
जो जो उसको स्पोर्ट्स कल्चर हम डेवलप कर देंगे बच्चों में तो डेफिनेटली हम डेफिनेटली क्यों नहीं आएंगे।
तो यानी कि कुछ और ही नतीजे सामने आ सकते हैं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर देश के खिलाड़ियों के।
और हमें चाहिए, हमारी जो गवर्नमेंट है उनको चाहिए कि स्कूलों में इसको कंपलसरी किया जाए कि स्पोर्ट्स हर एक के लिए कंपलसरी है।
ये भी बात करेंगे। सुनीता जी, 1975 में आपने जिम्नास्टिक खेलना शुरू किया, उस वक्त और अब में क्या बदलाव देखती हैं? अब ठीक है हरियाणा सरकार काफ़ी कुछ कर रही है, लेकिन अभी भी जैसे डॉक्टर गुरमीत कह रहे हैं कि स्कूली लेवल पर उतना काम नहीं हो रहा। अगर स्पोर्ट्स कल्चर डेवलप होता है तो नतीजे कुछ और हो सकते हैं, लगता है आपको?
इसके साथ साथ ये भी मैं कहना चाहूँगी कि उनकी बात से मैं पूरी सहमत हूँ, लेकिन इसके साथ ये भी है कि जो कोचेज़ हैं उनको भी स्कूल्स के साथ तालमेल बनाना चाहिए, एजुकेशन डिपार्टमेंट्स के साथ तालमेल बनाना चाहिए, स्कूलों में जाके बच्चों को अवेयरनेस देनी चाहिए।
पर इसके लिए तो कोशिशें तो सरकार को ही करनी पड़ेगी ना, शुरुआत तो वहीं से होनी पड़ेगी।
वो तो हमारे कोचेज़ जो अपॉइंटेड हैं उनको भी चाहिए ना।
हम्म हम्म
उससे पहले जब हम सेवेंटी सिक्स में लगे थे करने प्रैक्टिस, तो हमारे भी जो कोचेज़ थे वो भी स्कूलों में जा जा के खुद बताते थे उन गेम्स के बारे में, अवेयरनेस देते थे, उनके साथ अच्छा तालमेल बनाते थे उनके D P T P T Is के साथ, तभी वो बच्चे शाम को आते थे।
हम्म हम्म।
ठीक है
यहाँ उम्मीदें प्रशिक्षकों से भी हो रही है। सो दोनों
बिल्कुल।
कि
तरफ से एक तो स्पोर्ट्स कल्चर डेवलप हो ताकि जो और खिलाड़ी ज़्यादा उभर कर सामने आए, और साथ ही जो प्रशिक्षक हैं उनमें भी वो जज्बा और वो जोश होना चाहिए जो पहले हुआ करता था।
बिल्कुल।
कोचिंग एजुकेशन को
इस
पहले होना चाहिए,
डेवलप करना चाहिए।
बिल्कुल।
मतलब कोचेज़ को भी कोऑर्डिनेट करना चाहिए,
मैंने कोचिंग एजुकेशन कोचिंग फिलोसफी है, कोचिंग फिलोसफी को समझना चाहिए।
हम्म
कोचेस को हमारे पास we are lacking of good coaches.
Good coaches.
hmm Doctor Gurmeet, ये तो बात हो गई कि बेसिक नीड्स क्या है, कहाँ से खिलाड़ी अच्छे आ सकते हैं और क्या कुछ होना चाहिए। अभी जो माहौल चल रहा है उस पर आप क्या कहेंगे? क्या कभी पुरस्कारों को लेकर विवाद होते हैं, कभी फिक्सिंग को लेकर, कभी खिलाड़ियों के चयन को लेकर तमाम बवाल आते हैं, तमाम बयान आते रहते हैं। इनसे क्या खिलाड़ियों पर मानसिक दबाव बढ़ा है, उनकी मानसिक उन, मानसिक स्तर पर उन, उन पर असर हुआ है?
बिल्कुल हुआ है, क्यों नहीं हुआ? क्योंकि आपने देखा होगा कि लोग चाहते हैं कि मेरी परफॉर्मेंस अच्छी है, मुझे वो अवार्ड नहीं मिला या मेरे को वो इंसेंटिव नहीं मिला। तो इंसेंटिव जो है वो एक मोटिवेशन का काम करता है। मोटिवेशन क्या चीज़ है? मोटिवेशन सेंट्रल फैक्टर है लर्निंग का।
हम्म।
सो, कभी भी जब भी हमने अच्छे खिलाड़ियों को ऊपर लेके आना है, हमें उन्हें किसी ना किसी तरह से इंसेंटिव देने चाहिए ताकि वो उस मानसिक स्थिति से बाहर निकल सके, उनको पता लग जाए कि हमारा फ्यूचर सिक्योर है।
हाँ, लेकिन निराशा होती है जिन्हें नहीं मिलते पुरस्कार, जिन्हें नहीं मिलते उन्हें होती है।
स्पोर्ट्स में निराशा होती है, नहीं मिलता, निराशा होते हैं बिल्कुल। वहाँ पर उनको उनकी फैमिली, उनके कोचेस की सपोर्ट बहुत ज़रूरी है उस जगह पर, क्योंकि जो स्ट्रेस है वो
या खिलाड़ियों के लिए आप कोई संदेश देना चाहेंगे कि ऐसी भावना से खेले कि पुरस्कार मिलता है या नहीं मिलता, उससे उससे बेअसर रहे और अपना Best दे।
yes, important thing is your performance at international level. आप India को रिप्रेजेंट कर रहे हो, यही बहुत बड़ी बात है।
हम्म।
पांच अक्षर पीछे पीठ पे लिखाना ये बहुत बड़ी बात
हम्म। डॉक्टर गुरमीत, एक सवाल और भी है, सियासत काफ़ी हावी होती दिखाई दे रही है। आप देखेंगे बहुत सारे खेल संघों के जो अध्यक्ष हैं उनका खेलों से कहीं नाता नहीं रहता, अध्यक्ष जो हैं, और उन्हें खेल का अध्यक्ष बना दिया जाता है, उसका कितना असर पड़ता है?
है। बिल्कुल बहुत ज़्यादा असर है। मैं कहूँगा जितने अच्छे स्पोर्ट्स पर्सन रहे हैं, जो पढ़े लिखे हैं, जिनके अंदर जिन्होंने बहुत एजुकेशन ली है, उनको इन फेडरेशन एसोसिएशन के साथ जोड़ो अगर परफॉर्मेंस लेनी है। ब्यूरोक्रेट्स या ऐसे लोग जो पॉलिटिक्स के साथ कंसर्न रखते हैं, वो स्पोर्ट्स को ऊपर नहीं आने देते।
हम्म डॉक्टर गिल, आप क्या कहेंगे इस पर?
नहीं, डॉक्टर गुरमीत बिल्कुल ठीक बात है कि आप जितनी भी फेडरेशन ला लो, क्यों नहीं स्पोर्ट्स बिल पास होने देते? जिस दिन वो पास हो गए ये सारे बाहर हो जाएंगे।
हम्म।
इसलिए ये है कि स्पोर्ट्समैन, आप अगर जितनी भी फेडरेशन है ना, उसमें ये देखो कितने परसेंट स्पोर्ट्समैन है, वो नहीं रखेंगे, क्योंकि हम बच्चों का, हम बोलेंगे बच्चों को बढ़िया रहने के लिए दो, बच्चों को बढ़िया पुरस्कार दो, बच्चों को बढ़िया फैसिलिटी दो, वो अपनी फैसिलिटी चाहते
यही यही मेरा सवाल था।
अब ये मैडम हमारे साथ अब देखो इंटरनेशनल अर्जुन अवार्डी हैं जिम्नास्टिक में,
हैं, वो आप चाहते हैं।
जी।
क्या इनको इनसे खुद ही पूछो कि अभी इंटरनेशनल जो फेडरेशंस हैं क्या उन्होंने कभी इनको अप्रोच करा कि इतने पढ़े लिखे बंदे स्पोर्ट्स में हैं अर्जुन?
हाँ, क्या आप, आपको जो अभी पद और सुविधाएं मिली आप उससे खुश हैं?
I am happy.
चलिए।
नहीं ना, वो फेडरेशन की बात कर रहा हूँ
मेरे हिसाब से मैडम सरकार में
हम्म।
कि फेडरेशन में इनको कोई पोस्ट मिली कि नहीं मिली,
इसलिए कह रहे हैं।
हम्म।
क्यों नहीं मिली पोस्ट, मिलनी चाहिए थी।
नहीं, पर जो अभी तो इन्हें तो जो मिली है उससे वो खुश है, लेकिन आपको लगता है सुनीता और भी बहुत कुछ हो सकता है जो हुआ नहीं है, जैसे जिस तरह से सियासत हावी होने की बात हम कर रहे थे, ये होता है। अगर उसकी जगह स्पोर्ट्स पर्सन हो, अध्यक्ष बनकर आए तो कुछ और स्वरूप हो सकता है खेलों का।
बिल्कुल, मैं वही चीज़ इम्प्लीमेंट करना चाहूँगी जिस चीज़ों में मैं कमी, मुझे कमी महसूस हुई है उस टाइम पे परफॉर्मेंस देने में, कि मेरी स्टेट में जिम्नेजियम हॉल ना होने से, आउटडोर प्रैक्टिस करने से, मैं दिन रात मेहनत करने के बाद India कैंप्स में सिलेक्शन हुआ।
हम्म।
फिर उसके बाद India कैंप्स में जब आए तो वो हमारे लिए सोने पे सुहागा था। तो हम लोग वहाँ से बिल्कुल भी मिस होना नहीं चाहते थे कि भी हमारी प्रैक्टिस मिस हो जाएगी तो हम कैंप से निकल जाएंगे, एशियन गेम्स नहीं खेल पाएंगे, इंटरनेशनल कॉम्पिटिशन्स में नहीं जा पाएंगे।
हम्म। हाँ।
घर आने के बाद भी हम लोग बहुत सीरियस होते थे जब एक एक महीने के लिए छुट्टी पे आते थे, तो गंभीरता थी।
मतलब खेलों को लेकर ये गंभीरता थी। अब जो सुनीता, सुनीता जी, अब जो सहूलियतें सरकारें दे रही हैं तब से बहुत बेहतर है या अभी भी उसमें कुछ और बेहतरी की उम्मीद रखनी चाहिए?
और आज अगर मेरे को दे रहे हैं, वो बहुत अच्छे से बेहतर करवाने की कोशिश कर रहे हैं और बहुत अच्छे से कर चुके हैं और आगे भी करवाने की।
लेकिन कई बार खिलाड़ी अभी भी रोना रोते हैं कि हमें ये नहीं मिल रहा, हमें वो नहीं मिल रहा, उसके, उसमें क्या कहेंगी
वो जो चीज़ें यहाँ नहीं कवर कर पा रहे वो लैक ऑफ the budgets हैं कि बजट्स थोड़ा और हमारा इम्प्रूव हो जाए हरियाणा का, तो उससे बहुत अच्छे से हमारे रिजल्ट्स भी आएंगे। बच्चों को जो फैसिलिटीज़ इक्विपमेंट्स की देनी है, जो इंफ्रास्ट्रक्चर्स की देनी है, Latest इक्विपमेंट्स देना है उनको प्रैक्टिस के लिए, तो और भी अच्छा लेवल और उनका कॉन्फिडेंस और बढ़ सके, उसके लिए भी मैं पूरा अपने डिपार्टमेंट को गाइड करूंगी, उसको आगे लाने के लिए अपने सुजेशंस दूंगी अपने डायरेक्टर साहब को, अपने कमिश्नर साहब को।
ताकि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर वो अपना बेहतर प्रदर्शन कर सके। हम्म। हम्म। वो, वो भी बहुत ज़रूरी है। डॉक्टर गुरमीत, खेल नीति के बारे में क्या कहेंगे?
तो।
खेल नीति को लेकर क्या चल रहा है?
स्पोर्ट्स पॉलिसी कंट्री की कोई ऐसी इतनी स्ट्रांग नहीं है जो कि स्टेट्स में इम्प्लीमेंट हो सके। मैं चाहता हूँ कि हर एक स्टेट की एक पॉलिसी हो और उसको वो प्रॉपर ग्राउंड लेवल पे उसको इम्प्लीमेंट करें। अगर हम स्पोर्ट्स कल्चर उसकी इंफ्रास्ट्रक्चर की बात कर रहे थे ना, आप बताओ कहाँ पर है इंफ्रास्ट्रक्चर?
हम्म।
इतने बड़े बड़े स्टेडियम की ज़रूरत नहीं है कंट्री को, कंट्री को ट्रेनिंग ग्राउंड्स की ज़रूरत है जहाँ पर बच्चे फ्रीली आके ट्रेनिंग कर सकें। अब देखो एक स्टेडियम बना दिया हॉकी का, उसके अंदर चारों तरफ से ढक दिया उसको, उधर कौन आएगा अंदर देखने के लिए?
हाँ। हम्म।
एक गेट कीपर भी अंदर नहीं घुस रहे।
अंदर आने के लिए भी आपको इजाजत की जरूरत पड़ेगी।
अरे इजाजत लेनी पड़ेगी, ओपन होगा सिर्फ रेलिंग लगी होगी ना, लोग बाहर से देखेंगे।
हाँ। हाँ, यानी कि यानी जमीनी स्तर पर गांव के जो बच्चे आकर खेलना चाहते हैं या जिनमें जोश है कि और लगता है कि कुछ कर सकते हैं, वो वहां नहीं जा सकते।
यस बिल्कुल, और ट्रेन मतलब ट्रेनिंग पर्पज के हिसाब से बनाओ। देखो Chandigarh एक शहर है, बहुत ही मॉडर्न शहर है, अभी तक Chandigarh में एक सिंथेटिक ट्रैक नहीं है।
हम्म।
आप इसको कहोगे कि इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप हो रहा है।
हम्म।
सिंथेटिक ट्रैक तो यहाँ पर चार पाँच लग जाने चाहिए थे, स्टेडियम थोड़ा बनाना है, आप सिर्फ उसको ट्रैक को बिछाओ, बाहर से उसकी लोहे की रेलिंग लगा दो, that's it.
हरियाणा में भी काफी सारे स्टेडियम बन रहे हैं। सुनीता जी, जैसे डॉक्टर गुरमीत कह रहे हैं कि आप प्रशिक्षण केंद्र बनाइए, ना कि सिर्फ आप स्टेडियम बना के आप रख दीजिए ताकि वहाँ दर्शक आए और कुछ खेल के आयोजन और आप उन्हें देखें।
नहीं, उसके लिए उसके लिए हमारी सरकार ने जो किया है उसके लिए क्रीड़ा सीरीज़ उन पे अपॉइंट कर दी हैं और ग्राउंड मैन ग्राउंड मैनेजर्स लगा दिए हैं जो एन ए क्वालिफाई होते हैं।
पर ट्रेनिंग सेंटर की जो बात करें, क्या वो बनाए गए हैं?
तो ट्रेनिंग सेंटर्स उन्हीं से हम उन्हीं में ही बना रखे हैं हमने ऑलरेडी। बास्केटबॉल कोर्ट्स बनाए हैं, वॉलीबॉल कोर्ट्स बनाए हैं, एक मल्टीपर्पज़ हॉल बना रखे हैं, तो उसी में प्रैक्टिस चलती है हमारे बच्चों की।
हम्म।
और बहुत अच्छे से हम एजुकेशन के साथ कोऑर्डिनेट करके अब रिसेंटली करने वाले हैं इसके बारे में।
यहाँ तो हरियाणा में शायद है, जैसे सुनीता जी कह रही हैं।
बहुत एक्टिवली चल रहा है हमारे।
लेकिन ट्रेनिंग ग्राउंड्स नहीं है पूरे कंट्री में कहीं पर भी।
हम्म।
स्टेडियम बनाने पे सारी जितनी भी स्टेट्स गवर्नमेंट्स हैं, स्टेडियम बनाओ, लगाओ इसके ऊपर बड़े बड़े स्टेडियम बनाओ जहाँ पर सीढ़ियाँ सीढ़ियाँ लगी हों और उन उन सीढ़ियों पे उन सीढ़ियों पे मेरे ख्याल से कभी कोई बंदा बैठता होगा।
बड़े बड़े भव्य स्टेडियम बना दिए। हम्म। मतलब जो दिख रहा हो कि हमने ये किया है। हम्म।
मैडम कोई इंटरनेशनल मैच तो कभी साल में या दो साल बाद हुआ, बट ट्रेनिंग तो रोज होनी है।
हम्म। हम्म।
और अगर आप उसको ओपन रखोगे, वहाँ पर रेलिंग लगाओगे सिर्फ, और बेशक उसको क्लोज एनक्लोज करके रखो, लेकिन बाहर से लोगों को नजर आए कि यार बच्चे खेल रहे हैं, मैं भी जाऊंगा यहाँ पर, वहाँ से एनकरेजमेंट होती है। अगर कोई बच्चा जाते जाते उसको लगा कि यार यहाँ बास्केटबॉल हो रही है, बड़ा अच्छा लग रहा है यार, मैं जाऊँगा खेलूँ, वो जाएगा अंदर। अब बंद ही है, वो क्यों जाएगा?
हम्म।
तो अगर हम अपनी जितने भी हमारा छोटी छोटी जगह पार्क्स हैं ऐसे हैं जहाँ पर कुछ फैसिलिटीज़ हम बच्चों को ऐसी बना के दें। अब Chandigarh म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन ने बहुत सारे पार्क बनाए हैं, अगर वहाँ पर स्पोर्ट्स की कोई फैसिलिटीज़ बना दो, कहाँ पर हैं, कहाँ पर हैं?
स्पोर्ट्स की फैसिलिटी तो है ही नहीं यहाँ पे। हाँ, यहाँ पे कुछ पार्कों में सिर्फ झूले लगे हुए थे, बड़े बच्चों को तो खेलने की वहाँ इजाजत भी नहीं है।
गवर्नमेंट गवर्नमेंट स्कूल्स में जाओ आप, गवर्नमेंट स्कूल्स, गवर्नमेंट कॉलेज, कुछ कॉलेजेस को छोड़ के या कुछ स्कूल को छोड़ के, इतना बड़ा बड़ा घास खड़ा होता है, नोबडी केयर्स अबाउट it कि घास को भी कटाना है हमने।
हम्म। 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 तो फिर कैसे स्पोर्ट्स कल्चर विकसित होगा जिसकी आप बात कर रहे हैं कि आप
कैसे स्पोर्ट्स को कल्चर को डेवलप करेंगे वो हम सब लोग कर सकते हैं, पेरेंट्स मिलके कर सकते हैं।
हम्म।
अगर पेरेंट्स चाहेंगे कि मेरा बच्चा चलो स्पोर्ट्स में ना सही, लेकिन हेल्थ वाइज तो ठीक होना चाहिए, उसकी हेल्थ तो अच्छी हो।
हम्म। डॉक्टर गिल, ये सोच आ सकती है कि अब अपनी सेहत को लेकर तो पेरेंट्स अवेयर हो ही सकते हैं और बच्चों को ये कह सकते हैं कि हाँ भाई तुम्हारे लिए खेलना कितना ज़रूरी है। अभी तो वो सिर्फ आपने गैजेट्स दे दिए, कंप्यूटर दे दिया, कंप्यूटर ज़रूरी हो गया, इंटरनेट ज़रूरी है, तुम पढ़ो, तुम्हें इंजीनियर बनना है या डॉक्टर बनना है या इसी फील्ड में जाओ या या एमबीए कर लो तुम, इसी तरफ पेरेंट्स का ध्यान है जो इस वक्त का माहौल दिख रहा है।
हम्म।
पेरेंट्स का ध्यान भी तभी आता है अगर डॉक्टर बोलते हैं कि आपके बच्चे को डायबिटीज हो गई, ये हार्ट की प्रॉब्लम होगी, अदरवाइज कोई भी पेरेंट्स नहीं भेजता।
हम्म।
आप जितने स्टेडियम Chandigarh में आप देखो कितने पेरेंट्स आते हैं, कितने बच्चे आते हैं ना।
हम्म।
तो पेरेंट्स आके, पेरेंट्स भी उस दिन उस दिन ग्राउंड में आते हैं जब डॉक्टर कहता है कि अब तू मर जाएगा, तू भागना शुरू कर।
हम्म।
आप Chandigarh में अगर सुबह जितने भी स्टेडियम है, जितने भी पार्क है, उसमें जाओ आपको कितने से पाँच परसेंट भी नहीं पॉपुलेशन मिलती।
उस एरिया की पाँच परसेंट पॉपुलेशन ही मिलती। तो मेरे हिसाब से तो स्पोर्ट्स के लिए तो
हमें ये पॉपुलेशन बढ़ानी पड़ेगी।
लेकिन जो शायद बच्चे पढ़ाई के दबाव इतना, पढ़ाई का दबाव इतना ज़्यादा है, उस वजह से।
नहीं, पढ़ाई का दबाव, उसका करिकुलम इस तरह बनाओ ना कि बच्चे को स्पोर्ट्स एजुकेशन कंपलसरी करो,
करि करिकुलम
तो फिर यहाँ तो सरकारों को कोशिशें करने की ज़रूरत है।
कंपलसरी करनी पड़ेगी किसी ना किसी स्टेज पे जाके।
हम्म।
चलो बच्चे को आपने इंजीनियर बना लिया, बन गया बच्चा आपका इंजीनियर, हेल्थ वाइज बिल्कुल ही ज़ीरो रह गया। अब वो 40-45 साल की उम्र में जाके रियलाइज करेगा कि मैंने अगर स्पोर्ट्स करी होती तो मैं एक अच्छा सिटीजन बनता कंट्री का,
हम्म।
बिल्कुल बिल्कुल
हाँ।
अब मैं लोगों में बोझ हूँ।
ठीक बात है।
मतलब खेल का मतलब सिर्फ ये नहीं कि आप बाहर जाएं और पुरस्कार जीतें, लेकिन
यस
कॉम्पिटिशन्स
अपनी खुद की सेहत के लिए बहुत ज़रूरी है।
यस, यहाँ पर बात आती है कि हेल्थ रिलेटेड फिटनेस के कंपोनेंट्स को ध्यान में रखते हुए प्रोग्राम्स बनाने चाहिए स्कूल्स में। जरूरी नहीं बच्चे ने स्पोर्ट्स में ही पार्टिसिपेट करना है, वो अपनी हेल्थ फिटनेस रखने के लिए काम नहीं कर सकता क्या, ट्रेनिंग नहीं कर सकता?
हम्म।
उसकी प्रैक्टिस कराओ, उसी में से टैलेंट निकल जाएगा। जब मास पार्टिसिपेशन होगी वहां से हम स्पोर्ट्स कल्चर डेवलप करेंगे, इतना टैलेंट निकलेगा, आपको मेडल इकट्ठे करते करते हम थक जाएंगे। अगर हाँ,
हाँ, सुनीता जी, लगता है जो डॉक्टर गुरमीत कह रहे हैं अगर इस दिशा में काम किया जाए तो बहुत कुछ हासिल हो सकता है।
बहुत कुछ हासिल होगा, इसके लिए तो मैं पूरी सहमत हूँ डॉक्टर साहब के साथ। इसके साथ साथ मैं ये भी कहना चाहूँगी कि बच्चों में जो जुनून लाने की बात है, उसके लिए उनको नीचे से जब वो नर्सरी प्राई नर्सरी में होते हैं, उस टाइम में क्लास टू क्लास थ्री में होते हैं, उस टाइम पे उनको ज्वाइन करवाना चाहिए स्पोर्ट्स में।
हम्म। वही वही चीज़ डॉक्टर गुरमीत कह
यस यस।
उसमें कुछ ऐसी ऐसी गेम्स नहीं, उसमें कुछ
रहे हैं और डॉक्टर गिल भी वही चीज़ कह रहे हैं कि शुरू से ही उनको खेलों की आदत डाली जाए। और मुझे लगता है आज की इस बहस से बहुत कुछ इंपॉर्टेंट निकल कर आया है कि खेल सिर्फ मेडल के लिए नहीं, खुद के लिए भी
खुद के लिए फिटनेस के
सो आज
बहुत ज़रूरी है।
लिए भी बहुत ज़रूरी।
National Sports Day पे प्रण लें जितने भी फिजिकल एजुकेशन के टीचर हैं या पेरेंट्स भी, कि हमने अपने बच्चे को अपने उसकी हेल्थ ठीक रखने के लिए उस रखते हुए उसे ग्राउंड में भेजना है, कुछ ना खेलों पे
हम्म। हम्म। हाँ, उसकी सेहत को ध्यान में रखते हुए इसे खेलों पर, खेलों में डालना बहुत
अगर वो हाँ,
डालना जरूरी है।
ज़रूरी है, खेलों की
वेरी इंपॉर्टेंट।
अगर वो फिट होगा तो देश अपने आप फिट होगा, अगर
तरफ प्रेरित करना। बिल्कुल ठीक।
हम इसका मतलब एक एक मेन एम जो है वो हमारा पूरा हो जाएगा कि हमारा जो कंट्री है फिट है।
बच्चे फिट होंगे तो देश फिट है।
चलिए, शुक्रिया आप सभी का इस चर्चा में शामिल होने के लिए। राष्ट्रीय खेल दिवस पर महान खिलाड़ी मेजर ध्यानचंद को याद करने के साथ ही खिलाड़ियों के सामने आने वाली चुनौतियों को भी ध्यान में रखना होगा, उनके आदर्शों को भी जीवन में उतरना होगा। देश के खिलाड़ी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर देश का नाम रोशन करें, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ विवादों ने छवि खराब भी की है। बेहतर होगा कि खेल के मैदान सियासत से दूर रहें और निचले स्तर पर ही खेलों की तरफ बच्चों को भी प्रेरित किया जाए, तभी कुछ और बेहतर इस दिशा में हो पाएगा। नमस्कार।
खबरों की दुनिया में आइए। हमारे साथ कहीं भी और कभी भी जुड़िए। हम मिलेंगे Facebook पर, हम दिखेंगे यूट्यूब पर, हमें फॉलो कीजिए Twitter पर। खबरों के साथ बने रहिए रात दिन।